कोई भी वर्टिकल पोल ऑफ लेंथ 6 मीटर तो कोई भी वर्टिकल पोल है जिसकी लेंथ कितनी हमारे पास 6 मीटर है और उसकी शेड़ो कितनी जाती है 4 मीटर लॉंग है एड एड दी सेम टाइम एड टावर कास्ट शेड़ो 28 मीटर लॉंग फाइंड दा हाइट ऑफ दा टावर तो एक पोल है एक टावर है दोनों अलग-अलग दे रखें आपके पास तो हमारे पास दो फिगर आ जाएगी यहां पर तो पहले फिगर ड्रॉ करते हैं फिर आगे देखते हैं क्वेशन में क्या बोले हैं परस्ट इस टावर तो पहले एक टावर और पोल ड्रॉ कर लेते हैं तो इस सपोज इसकी शैडव गई यहां तक और इसका जाएं करते हैं ठीक है ऐसे ही देखरों उसकी शैडव गई और वे इसको जाएं तक इसकी नभी अब उसके लिवर तो एक-बी-ग-णे पहले AB की height कितनी दे रखी है 6 meter pole की height और 4 meter उसकी shadow की length दे रखी है ऐसे ही DE हमारे पास क्या है height of the tower वो हमारे पास नहीं given और उसकी shadow की length कितनी दे रखी है 28 meter और name दे दिया F यही given है हमें तो पहले जो given है वो लिख लेते हैं फिर बोला है find the height of the tower मतलब यह find करना है आपको DE तो यहाँ पर लिख लेते हैं given given में क्या हैगा आपके पास height of pole क्या height given है हमें equals to AB हमने लेट किया है equals to कितना दे रखा है 6 meter लिख दिया उसके बाद आता है length of pole of shadow ठीक है जो shadow थी pole की shadow थी उसकी length को हमने क्या लेट किया BC और वो कितना आएगा 4 meter second हमने क्या दिया है figure में length of tower of shadow ठीक है तो वो हमारे पास हमने क्या लेट किया है EF और वो कितना दे रखा है 28 meter all are in the meter तो meter लिखती है अब to find है यहाँ पर प्रूव नहीं है तो to find लिखेंगे to find में हमें क्या find करना है height of tower और वो कितना है हमारे पास वो हमें find करना है ठीक है अब solution कहां से start होगा इसका देखो आपको 2 triangles दिख रहे हैं ठीक है तो सबसे पहले देख लेते दोनों triangles similar हैं के नहीं हैं अगर similar हो जाएंगे तो sides का ratio equal आ जाएगा और question easily solve हो जाएगा अब similarity के लिए क्या करना है सबसे पहले आपको पता है pole अगर हमारे पास base के उपर है तो 90 का angle form करेगा ऐसे ही tower भी 90 का angle form करेगा दो चीज़े हो गई हमारे पास उसके बाद क्या बोला है ये बोला था at the same time tower cast a shadow same time पर अगर shadow cast हो रही है तो angle of elevation जो है वो दोनों के case में क्या होगा equal होगा ये आपको ध्यान रखना है अगर same time पर shadow हम cast कर रहे है तो angle of elevation will be equal दोनों का angle of elevation क्या होगा सेम होगा तो angle c और angle f equal आ जाएंगे दो angle आ गए हमारे पास तो एक criteria से क्या हो जाएगा similar हो जाएगा तो पहले start करते है जो हमने देखा अभी triangle में वो लिखना शुरू कर देते है in triangle a b c and triangle d e f ठीक है हमारे पास क्या given है angle b equals to angle e और reason में आप दिखूँगे 90 degree तो दोनों क्या है बोध are vertical to ground ये reason हो गया हमारा vertical to ground ठीक है second हमारे पास क्या है angle c equals to angle f और reason क्या हैगा same elevation in both the cases as क्यों है both the cases में as shadows are cast at the same time cast at same time ठीक है ये reason हो गया therefore triangle a b c is similar to triangle d e f और reason आ जाएगा by a a similarity ठीक है अगर हमारे पास दो triangle similar है तो उनकी sides का ratio proportional होगा तो यहां से लिखेंगे this implies ratio of their sides are in proportion देख देगे proportion में तो जिस side की जरुरत है वो ले ले लेते हैं और जो side given है वो ले ले लेते हैं एक हमें a b given है और एक हमें d e find करना है एक हमें b c given है और एक हमें e f given है तो सिर्फ यही दोनों लिए तो यहां से मेरे पास क्या आया this implies a b is 6 upon d e equals to 4 upon 28 तो यहां से आया 1 by 7 cross multiply करें तो हमारे पास आ जाएगा d equals to 6 into 7 that is 42 meter यही हमें find करना था तो last में क्या लिखेंगे final statement hence the height of the tower height of the tower is 42 meters ठीक है यह answer हो गया हमारे पास important question है ज्यांसे करना है ठीक है confused नहीं हो ना easy है similarity भी आ गया और साथ में हमने क्या यूज़ किया elevation का भी यूज़ किया अब proceed करते है question number 16 की तरफ question number 16 में क्या बोला है if ad and pm are medians of triangle abc तो कोई भी triangle है abc उसकी median क्या है ad और pqr triangle है उसकी median क्या है pm where triangle abc similar to pqr यह भी given a proof that हमें यह ratio equal prove करना है जिसमें हमारे पास एक तो side field है और एक क्या है median तो यह ratio prove करना है तो पहले figure draw कर लेते हैं फिर given to prove लिखते हैं साथ में क्या दे रखा है एक median बोला है तो यहां से median draw कर लेते हैं यह median है ठीक है अब naming देना शुरू करते हैं इसको this is p point this is q this is m this is r a b c and d ठीक है तो जो given है पहले वो लिख लेते हैं given में हमारे पास क्या आएगा triangle a b c and triangle p q r such that तोनु क्या हैं similar है triangle a b c is similar to triangle p q r also a d and pm are median of the triangles medians of triangle a b c and triangle p q r यही given था to prove clearly सीधा सीधा given है तो लिख लिख लिया यहां पर to prove क्या आएगा a b upon p q equals to a d upon pm देखो a b p q a d pm ठीक है अब यह एक तरह से question जो हमने पहले किया था उसका reverse हो गया उसमें क्या था हमारे पास तो यह triangle हमारे पास similar थे और हमें छोटे वाले triangle को हमने similar दिखा के और फिर sides का ratio यूज किया था अब यहां पर क्या होगा छोटे वाले triangle का ratio हमें find करना है मतलब उसको last में similarity में दिखाना पड़ेगा तो पहले जो हमें triangle similar given है उससे proceed करते हैं तो start करते हैं proof से proof कहां से start होगा जो triangle हमारे पास similar given है अब क्या लिखेंगे सबसे पहले ad is median this implies हमारे पास क्या जाएगा यहां से bd equals to cd equals to half pc ठीक है similarly pm is median यहां से क्या जाएगा this implies qm equals to rm equals to half of qr जरूरत पड़ेगी तो use कर लें अब आगी क्या given है आगी हमारे पास triangle given है तो लिखते हैं now triangle a b c is similar to triangle p qr तो sides का ratio equal होगा देखो कौन सी side होगी इधर से a b तो उधर p q इधर b c तो इधर qr और इधर ac तो इधर pr लिख देंगे corresponding sides corresponding sides of similar triangles लिखते हैं उसके बाद देखो अब हमें किसकी जरुवत है a b p q और साथ में a b this is a b this is p q तो यह चाहिए साथ में b d चाहिए मतलब a d चाहिए तो इस triangle में कौन सी side है b d वाले side है तो हम कौन सी side को deal करेंगे b c और q r यह वाली side लेने का benefit क्या है क्योंकि हमें triangle a b c और triangle p q r पर बात करने हैं तो a b upon p q equals to b c upon q r तो यहां पर लिखा b c upon q r अब b c का हमें क्या पता है half लेना है तो b c की जगें लिख सकते हैं 2 b d upon 2 q m ठीकी इसकी जगे 2 b d और इसकी जगे 2 q m 2 से 2 cancel तो क्या आ गया b d upon q m आ गई एक चीज हमारे पास यह first equation हो गई दुबारा से नीचे लिख देती हूँ a b upon p q equals to b d upon q है यह first equation हो गई also दोनों triangle हमारे पास similar हैं तो यहीं पर लिख देती हूँ and हमारे पास दोनों triangle similar हैं therefore angle a equals to angle a नहीं angle b की ज़रुरत है so angle b equals to angle q ठीक है corresponding angle हो गए इसको equation name दे दिया 2 अब आप क्या लिख सकते हो देखो by 1 and 2 by 1 and 2 in triangle कौन से triangle जो हमारे पास दे रख है जिसको हमें क्या करना है similar प्रूव करना है triangle a, b, d and triangle p, q, m क्या है हमारे पास a, b upon p, q equals to b, d upon q, m and angle b equals to angle q तो कौन से criteria से similar हुआ s as से therefore triangle a, b, d is similar to triangle p, q, m और reason क्या आगय है यहां पे by s as similarity देखे उपर triangle में कौन से दो triangle की बात हुई है a, b, d this one ठीक है कौन से triangle लिया हमने a, b, d और साथ में यहां पे p, q, m इन दोनों triangle में अगर similar होगे तो side का ratio भी equal होगा तो यहां पे लिख देते हैं sides का ratio equal होगा this implies a, b upon p, q equals to क्या बोला है a, d upon p, m reason क्या आजाएगा corresponding sides of similar triangle corresponding sides of similar triangles ठीक है, यही हमें prove करना था तो हमारे पास आ जाएगा hence proved easy question है, अच्छा question है द्यान से करना है, यह last वाले सारे question important है